नमस्कार साथियो और आप सभी का लिटरीचे लवर्ट्स में बहुत बहुत स्वागर साथियो आप अक्सर कई सारी न्यूज सुनते रहते हैं जिन में से सबसे ज़्यादा चर्चा होती रहती है TGT PGT की भरती से रिकार्डिग इस बीच मेरे पास आपके लिए एक बड़िहा न्यूज है ये NWS, TGT, PGT की भरती से सम्बंदित या कह दीजे कि जो नवोदे, विद्याले जो है उनमें जो वेकेंसी निकलती है वो teaching post हों या non-teaching post हों उन दोनों में एक बहुत बड़ा परिवर्थन हुआ है और इस बड़े परिवर्थन के साथ आपका benefit सबसे ज़्यादा होने वाला है अक्सर हम लोग बातचीत करते हैं कि कम से कम exams के लिए ये चीज़ decided होनी चाहिए कि आपकी परिक्षा कब होगी, कब form आएंगे और कब क्या होगा तो ये सारी चीज़ें आप अक्सर ये जो है सोचते रहते हैं नवोदय विद्याले शमीति ने कुछ ऐसा ही एक decision लिया है ये दोस्तो notification है 8-5-2024 का और इस notification में इस बात को completely mention किया गया है मैं आपके लिए subject पढ़ देता हूँ, subject है model calendar for activities to be undertaken for direct recruitment and promotion चाहिए वो direct recruitment हो ये promotion हो through LDCE, LDE and assessment of vacancies thereof यानि vacancies कितनी खाली है इसका assessment कब, कौन सी प्रक्रिया कब होगी result कब आएगा, form कब आएगे, क्या-क्या प्रक्रियाएं, कब होगी इन सारी चीजों को लेकर के एक दिशेश तोर से इन्होंने ये notice दिया है तो दोस्तों ये basically इन्होंने activities में क्या-क्या शामिल किया है थोड़ा सा देख लेते है vacancies, assessment for the vacancy year and finalization of MOU with recruitment agency यानि vacancies का assessment किया जाएगा, vacancy year के लिए कब किया जाएगा, तो ये हर साल 13th January, यानि by 13th of January sorry, January नहीं, June यानि 30 June तक basically जो है previous year यानि 30 June तक कर लिया जाएगा और फिर इसके बाद क्या होगा, अगली प्रक्रिया notification आएगा, यानि जब पता चल ले आएगा कितनी number of post है कितनी सारे जो है नवोदय विद्यालों में post खाली है तो फिर जब ये पता चल ले आएगी बात तो notification आउट होगा, portal में और notification कब तक 15 जुलाई तक 15 जुलाई तक notification आजाएगा मतलब अब आपको ये परिशान होने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी कब notification आएगा, कब vacancies आएगी चाहे जितनी vacancies आए, चाहे जो number आप post हो लेकिन ये decided रहेगा application inviting की जो प्रक्रिया है ये 15 जुलाई से 15 अगस्त तक हर साल 15 जुलाई से 15 अगस्त तक ये प्रक्रिया चलेगी यानि कि आप जो है form अप्लाई कर सकते इसके बाद आती है बात exam की यानि सबसे पहले तो पता चल लिया है कितनी vacancies है, vacancy पता चल गई तो उसका notification आ गया notification आ गया तो भाई application form भर दो और application form भर दिया तो exam की तैयारी अब exam जो है कब तक हो जाया करेगा, यानि 30 September तक exam हो जाएगा by 30 13th of September यानि 30 September तक exam हो जाया करेगा अब आपका website pre-decided है जैसे NDA, UG, Senate exam decided है कि भाई कब जो है form आएगा कब exam होगा, निस्चित है June में होगा, December में होगा इसके बाद जो देखिए display of merit list अब देखिए, exam जो है CBT based होगा, computer based test होगा, ठीक है इसके बाद आगे अगर हम देखें तो आगे भी नोंने कुछ clarity दिये जबर जस्त clarity है, देख करके जिसे अच्छा लगा मुझे भी फिर इसके बाद देखिए, क्या होगा, display of merit list यानि short listed जो candidate है, उनकी list आएगी कब तक 31 October तक, October के महीने में यानि देखिए, June, July, फिर दिन अगस्त यहाँ पर जो देखिए, इसकिप है September, October October मन्त में क्या हो जाया करेगा basically list आजाया करेगी result आजाया करेगा, कि भाई ये ये candidate eligible है इसके बाद देखिए, अब हो सकता है कि कई और processes हो किसी में देखिए, skill test हो सकता है किसी में personal talk हो सकती है document verification, ये देखिए various vacancies के recording है क्योंकि non-teaching vacancy है, जैसे तवाल लिजे typing test है personal talk है, यानि interview type की चीजें हो सकती है document verification, तो ये कब तक हो जाएगा, 30 November तक हो जाया करेगा, 30 November है न, October के बाद November एक महीने के भीतर जो है अपना सब हो जाएगा, और फिर final selected list आजाएगी जिससे आपको पता चल गया कि भाई ये पूरा selection हो गया है अब कोई दिक्कत है नहीं, परेशान होने की ज़रूरत है नहीं, तो कैसे final जो है selection वाली जो list है, वो 31 December तक आ जाएगी, यानि की नया साल आपके लिए खुशियां ले करके आने वाला है तो ये भी बड़ा जबरजस्त है इसके बाद basically guys appointment यानि final list तो आ गई अब appointment तो भाई नए साल में appointment ले लीजे month of January से appointment सुरू हो जाया करेगा, तो अब ये जो NWS की vacancy है नवोदय विद्ध्याले समीती की जो vacancy है, नवोदय विद्ध्याले स्कूलों में उसके regarding एक पूरा का पूरा calendar जारी किया है और साफ साफ कह दिया है कि भाई ऐसा ऐसा होगा जैसे आगे आने वाले समय में यानि की 2025 में क्या क्या होने वाला है तो देखिए वैसे ही है कि assessment हो जाएगा 30 जून 2024 तक vacancy का notification आ जाएगा जुलाई 2024 में तो भाई ready हो जाओ तैयारी के लिए है न syllabus पिछला वाला देख लीजे क्योंकि भी syllabus पर कोई update नहीं है तो जो पिछला syllabus है जैसे अगर आप English के student है तो मैं बता दूँ आपको जो DSSB का syllabus है जो EMRS का syllabus है वही syllabus है NWS का तो बड़ी हाँ मजे से है न चलो तो देखिए ये 30 जून 2024 तक हो जाएगा वैकेंसी का notification कब आएगा 15 जुलाई 2024 तक और इसके बाद application आप 15 जुलाई से लेकर कि इस 15 अगस्त तक आप application form अपलाई करिए और test कब होगा यानि आपका exam सितंबर में exam होने वाला है सितंबर में exam होगा 2024 में और इसके बाद 31 अक्टूबर तक आपकी merit लिस्ट आजाएगी कौन-कौन से candidate सेलेक्ट हुए इसके बाद अगर कोई skill test है तो तो फिर आपके लिए या नहीं है skill test तो आपका document verification होगा तो ये जो है 30 नॉमबर 2024 तक होगा और final selected list आजाएगी 31 दिसंबर 2024 2025 नया साल यानि selection वाला साल सीधा जो है January 2025 से आपकी निवति जहां पर भी आपको posting मिलना होगा तो मिलना शुरू हो जाएगा ये एक बड़ी जबर्जस्त news है इन सब newsों के बीच में यानि देखे आप एक बात को समझते हैं हम कई सारे exams की बात करते रहते हैं मैं तो ये चाहूंगा कि भई UP के भी जो exam होते हैं या किसी भी state के जो exam होते हैं तो कम से कम छात्रों के लिए ये सारी चीजे होनी चाहिए बाकी और भी कुछ चीजें जो है इसमें लिखी हुई है इसके regarding में इस notification को भी upload कर दूँगा अपने telegram पे तो telegram से आप download कर सकते हैं और अगर आपको course लेना हो क्योंकि आप English student होंगे तो अगर आप course लेना है तो literature lovers app download कर लीजेगा और अभी तो इस समय थोड़ा offer भी चला है तो offer भी चेक कर लीजेगा आप download करके और बस वहाँ से course लेकर के जो DTSV वाला है या फिर कहिए EMRS वाला है same syllabus है even मैं आपको syllabus की एक ज़लग दिखा देता हूँ separate वीडियो में भी मैं आपसे discuss करूँगा देखिए जैसे NBS, TGT, PGT same syllabus होता है और मैं आपको एक syllabus की ज़लग दिखा देता हूँ यह biology का हुआ यह mathematics है चलो भाई mathematics के बाद यह physics का है और English वाला आजा भाई chemistry हो गया और chemistry के बाद अब English ही आना चाहिए commerce हो गया और commerce के बाद जो है अब आजाएगा यह लीजे IT है अच्छा अभी English नहीं है English आने वाला होगा तो मैं एक बार आपको syllabus भी दिखा देता हूँ आप syllabus भी देख लीजे थाकि आपको यह रहे कि हाँ syllabus यही है match कर लीजेगा आप लोग भी बैठ करके ऐसा नहीं है कि match ना करें match करना बड़ा ज़रूरी है भाई जल्दी से आजा बच्चों को बड़ी जल्दी है देखने की network concept यह economics हो गया economics के बाद English आ जाएगा भाई यह है देखिए English तो English का यह syllabus है अगर आप देख रहे हैं स्क्रीन में बड़िया से देख लीजिएगा यह वही देखिए पार्ट है English का जो PGD का है वही TGD वाला syllabus है reading comprehension section 1 है फिर writing ability section 2 है है ना इसके बाद अगर आप देखें grammar and uses तो section C हो गया और यह देखिए literature पूरा Shakespeare के work romantic period है ना वो सारा जो आपका जो है DSSB में जो syllabus है या जो syllabus कह दीजिए कि उसमें है EMRS वाला वही syllabus है same syllabus यही है ठीक है तो कोई परेशान होने वाली बात नहीं है directly वही और नया batch भी मैं launch करूंगा तो वो भी आपके लिए आनन्द आएक चीज है तो बस इसलिए का मेरे साथ ट्यून भी रही है और बांकी सब देखते रहे है TGT का भी syllabus यही है ठीक है तो फिर मिलते हैं किसी अगले वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार ये अच्छी न्यूज आप तक मुझे पहुचा नी थी और मैंने पहुचा दिया अथेंटिक न्यूज के लिए और स्टडी के लिए लिटरेचर लवर्स चैनल से जुड़े रहे है और सैनल को सब्सक्राइब कीजे मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार जैहिन जै भारत